हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नई वीडियो में स्वागत है। और दोस्तों, आज मैं आप लोगों को एक इम्पोर्टेंट लेटर बताने जा रहा हूं, तो आप लोग सभी इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और दोस्तों, इस लेटर को मैंने अपने शब्दों में लिखा है, तो यदि आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और दोस्तों, यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और Letter Writing के प्लेलिस्ट में जरूर जाइएगा। यदि आप क्लास नाइन्थ और टेंथ या सेवन या एट में पढ़ते हैं, यानी कि आप एक स्टूडेंट हैं और टेंथ क्लास से नीचे हैं, तो आप लोग Letter Writing या फिर Essay Writing, निबंध लेखन, पत्र लेखन, इन सभी प्लेलिस्ट में जरूर जाइएगा। दोस्तों, सबसे पहले आप अपना पता लिख देंगे, जैसे मैंने यहाँ पर लिखा है कॉलेज रोड साहिबगंज। उसके बाद डेट मेंशन कर देंगे, जैसे मैंने यहाँ पर लिखा है सिक्सटीन्थ नवंबर 2021। दोस्तों, हिंदी में पढ़ते हैं नवंबर और इंग्लिश में पढ़ते हैं नोवेम्बर, यानी कि जैसा स्पेलिंग है उसी तरह। डियर रमेश, प्रिय Ramesh, I hope you are well at your home. आशा करता हूं कि तुम अपने घर पर अच्छे से होगे। I am also having a nice time here at my village. और मैं भी यहाँ अपने गांव में अच्छा समय बिता रहा हूँ। I have come to learn that your examination is over. और मुझे पता चला है कि तुम्हारा परीक्षा खत्म हो चुका है। Now you are free to spend some holiday. अब तुम बिल्कुल फ्री हो कि तुम अपना कुछ हॉलीडे यानी छुट्टी का दिन बिता सको। A tour or visit is perhaps the best diversion for you. और एक टूर या विजिट यानी कि कहीं घूमने जाना तुम्हारे लिए सबसे बेस्ट डाइवर्जन होगा, यानी कि दोस्तों एक तरह से मनोरंजन होगा, तुम्हारा दिमाग थोड़ा सा डाइवर्ट होगा, पढ़ाई से कुछ अलग चीज में जाएगा। If so why not to our place. यदि ऐसा है तो मेरे यहाँ क्यों नहीं। You may come to my village. तुम मेरे गांव आ सकते हो। एंड इंजॉय योर हॉलीडेज. और अपने हॉलीडेज को इंजॉय कर सकते हो। This will definitely refresh your mind. यह तुम्हारे माइंड को निश्चित तौर पर रिफ्रेश कर देगा। My village is situated by the river Ganga. मेरा गांव गंगा नदी के किनारे है। Here nature offers us pure air, fresh vegetables and sweet water. और यहाँ नेचर हमें ऑफर करता है बिल्कुल pure air, fresh vegetables and sweet water और बिल्कुल मीठा पानी। You may sight the bright blue sky. तुम यहाँ पर बिल्कुल नीला चमकीला आसमान देख सकते हो। द ग्रीन फील्ड्स, हरे भरे खेतों को देख सकते हो। एंड दी एक्सक्विजिट सनसेट, और एक्सक्विजिट सनसेट को देख सकते हो। यहाँ पर एक्सक्विजिट का मतलब हुआ मन को लुभाने वाला, मनोरम, सुंदर दृश्य।
A boat journey will be very exciting और नाव की यात्रा बहुत एक्साइटिंग रहेगा, उत्तेजनापूर्ण रहेगा। Besides mother is ready to cook some delicacies for you इसके अलावा माँ तुम्हारे लिए कुछ डेलिकेसीज यानी कि स्वादिष्ट भोजन बनाने के लिए तैयार है। After all a guest is a guest आखिरकार एक मेहमान मेहमान होता है। I hope that you are looking forward to visit और मैं आशा करता हूँ कि तुम ज़रूर घूमने आओगे। Don't dishearten us हमारा दिल ना तोड़ो। Please convey my regards to your parents और अपने माता पिता को मेरा प्रणाम कहना। Yours ever Ritesh. I hope dear students and friends कि यह लेटर आप लोगों को अच्छा लगा होगा। यदि यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और आप लोगों को एंड स्क्रीन के रूप में बहुत सारे प्लेलिस्ट नज़र आ रहे होंगे। किसी एक पर क्लिक कीजिए और सभी वीडियोज़ को ज़रूर देखिए। All right friends, thanks for watching, have a great day.